आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विग्यान, भौतिक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ों खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरण वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउनलोड करें नमस्कार दोस्तों, पुछा गया प्रशन है, क्या यहाँ संभव है कि ट्रांजिस्टर में उस सर्जक्त तद्रा तंगराहक दोनों को कैसा रखा जाए अगर अभीनत में रखा जाए, तो जैसे कि अगर हम एक ट्रांजिस्टर की बात करें अगर उसके हमें सक्री शित्र में कारी करवाना होता है, तो नॉर्मली हम क्या करते हैं, ट्रांजिस्टर के जो अमिटर वाले भाग है अर्थाज जो उत्सर्जक वाला भाग है, उसको क्या करते हैं? उसको हम लोग अग्र अभीनती में रखते हैं ठीक है अग्र अभीनती में और जो मारा कलेक्टर वाला साइड है अर्थात इसको कहते है उत्सरजक तो जो उत्सरजक होता है वह कैसा होता है वह होता है पश्य अभीनती में ठीक है पश्य अभीनती में अब इनकी जो कह सकते है अगर मान लीजे कि यहाँ NPN transistor है तो क्या हो जाएगा अब कि मान लीजे मैं इनके बीच में बैटरी लगा रही हूँ तो नॉर्मली हम लोग जो यहाँ हम लोग बात कर रहे हैं उभैनिस्ट जो हमारा उभैनिस्ट उस्सर्जक विधा की बात कर रहे हैं तो उभैनिस्ट उस्सर्जक विधा के अनुसार क्या चाहिएगा हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं कि जो एमिटर और यहाँ जो बेस हैं इसको हम लोग क्या करते है हम लोग इसको मान लेता है यह पॉजिटिव में रखा जाता है मतलब P पे पी लगा जाता है और N पे कर लगाया जाता है negate two ठीक है óर अगर हम लोग उस्सर्जक की विधा की बात करे हो तो हम लोग यहाँ पर normally क्या करते है remake बाइस में रखते हैं अर्थात हम इसको पश्य अभीनती में कैसे एंड पी दिया जाता है और जो यह वारा टर्मिनल है उस पर कर दिया जाता है पर प्रशना अनुसार अब हमें क्या करना है उल्टा करना है हमारी जो अभीनती है उसको क्या करना है परिवर्टित करना है हमें अब इसे ही कैसा करना है इसे भी अगर अभीनती में लेना है कौन से डर्मिनल को यह जो common emitter का जो सर्जक तथा जो emitter वारा भाग है इन दोनों के बीच को में कैसा करना है इने forward bias में मतलब अगर अभीनती में करना है अब क्या हो जाएगा इसे n को n दे देंगे और हमारे पास में जो पी वाला साइड है जो यह वाला साइड है उसको के जाएगे positive देंगे तो अब क्या हो जाएगा दोस्तों देखें इसके गारण जो ie और तथा जो IB है IB का मान मतलब कुछ इस तरीके से हो जाएगा कि जो सारे collector है यहाँ जो है यह सीधा एक diode की तरह भाती कार्म करने लगे गया और ऐसा प्रतित होगा कि IB का मान कैसा हो जाएगा IB का मान काफी जादा हो जाएगा और यह संग्राहक में ही सामिल हो जाएगा ऐसा व्यवार करेगा तो यहाँ किस की तरह व्यवार करेगा यहाँ लगू परीपत की तरह व्यवार करेगा ठीक है लगू परीपत की तरह व्यवार करेगा ठीक है इभाती व्यवार करेगा और जिसके कारण क्या हो जाएगा हमें लगेगा कि सारा जो current है वो कास जा रहा है IC से सिधा वह काम जाएए में ट्रांसफर हो रहा है मतलब IE में पुरा ट्रांसफर हो रहा है और यह कैसे काम करेगा अब देखें जैसे हमें पता है कि जो graph होता है किसका नेरगा तथा निवेश के बीच में जो graph होता है अगर हम लोग IB को लेके चले वह कैसा होता है वह कुछ होता है इस प्रकार से देखें ठीक है यह रहा हमेरा graph तो अगर graph की बात करें तो यह graph कुछ ऐसा होता है आपको पता है अगर मैं फॉरवर्ड बायस में रखू तो कैसा हो जाता है यह graph कुछ इस प्रकार से होता है मतलब यह rapidly बढ़ता है यहां IC है यहां IB है और यहां मेरे पास में VCE में खाल से काया बढ़ता है तो हम लोग कह सकते हैं यहां पर जो हमें बता है कि जो वी-वी है ठीक है V27-य का मांण की सोझागा काफी बढ़ता हो जाएग आतहर्ट हम अंतीक हो जाए कि जो VB का मान है मतलब जो हमारे बेस में जो बोल्तेज का मान है वह कासा हो जाएगा काफी अधीक हो जाएगा कि से रिस्पेक्ट में VC त था VE जो जाएगा तो ऐसा डायोड होलेगा चारी सारी से se यह जो है बेस मतलब अधार से ना होते हुए मतलब अधार अधार अचा व्यावार करेगा कि सारी जो VCE की धार है वह VCE से प्रभावित हो जाएगी मतलब इसमें जो VB का माहिन है बहुत अधिक हो गया है तो VBE बढ़ा हो जाएगा VC तथा VC से भी जादा मतलब किसे BE से अधिक हो गया और इसके गारण क्या हो जाएगा यहाँ एक लगू VBE, base का जो voltage है, अधार का जो voltage है, वो काफी बढ़ जाएगा, और इसके कारणी का हो जाएगा, धारा जो है, वो कहां से निकल के सीधर चले जाएगी, वो IC से निकल करके सीधा IE से प्रवाहित हो जाएगी, और IE जैसे हमें पता है, हम लोग इसको करते हैं, इसको भू संपर करकित कर देते हैं, तो यह सारी धारा जो है, वो कहां से प्रवाहित हो जाएगी, IE से प्रवाहित होने लगेगी, तो यह है हमारे प्रश्ण का उतरता, धन्यवाद, तक सच्छरी से बार भी से लेकर, NEET IET JE वो एडवांस के लेवल तक, एक करोड से जादर चातरों का भर कर दोदॉर